अबसकार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल तनवंधन में दोस्तों आज मेरे पास है मैसूर सेंडल गोल्ड सोप आज इस सोप का मैं रिव्यू करूँगा इससे पहले भी मैंने बहुत सारे सोप के रिव्यू किये हैं उन सभी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर सोप की पैकेजिंग की बात करें तो काफी अच्छे तरीके से इसे पैक किया गया है यहां पर हाइलाइट किया गया है कि 1916 यानि कि ये ब्रैंड काफी पुराना है और काफी पॉपलर भी है दोस्तों कोई भी सोप हो अगर आपको उस सोप की क्वालिटी के बारे में जानना है तो आपको उस सोप के TFM लेवल को चेक करना होगा अगर इस मैसूर सेंडल गोल्ड सोप के TFM लेवल की बात करें तो इसका TFM लेवल है 80% जो की काफी हाई है मैंने इस से पहले बहुत सारे सोप देखे हैं लेकिन इसका जो TFM लेवल है वो काफी हाई है इस नजर से देखें तो ये सोप काफी अच्छी क्वालिटी का है दोस्तों जिस सोप का TFM लेवल जितना ज्यादा रहेगा वो सोप आपकी स्कीन पर उतना ही सेफ रहता है उतना ही अच्छा इफेक्ट उसका आपकी स्कीन पर रहने वाला है दोस्तों ये ग्रेड वन का सोप है और इसका जो नेट वेट है वो है 125 ग्राम इसका MRP है 85 रूपीज दोस्तों तीन साल तक इसकी self life रहती है अगर आप इस soap को discount के साथ करीदना चाहते हैं तो link भी मैंने description box में दिया है अब इसे unbox करके भी आपको दिखा देता हूँ इसे plastic pouch में pack किया गया है और इसकी जो fragrance है वो अभी तक मुझे मैसूस हो रही है काफी अच्छी fragrance है अब इस soap को यूज करके देखेंगे तो आप पाएंगे कि ये जाग अच्छी तरह से बनाता है इस soap में sandalwood oil और almond oil भी है जिसकी वजह से आपकी skin का जो color है वो lighter हो जाता है skin nourish हो जाती है skin tone improve हो जाएगा इसके अलावा दाग दब्बे और जाईया इस soap के इस्तमाल से दिरे-दिरे खतम हो जाते है इस soap के यूज करने से pimples और acne भी ठीक हो जाते हैं क्योंकि इस soap में antibacterial properties भी पाई जाती है इस soap को face और body पर यूज किया जा सकता है male और female दोनों ही इस soap को try करके देख सकते है इस soap को dry skin वाले भी यूज कर सकते है अगर आपके skin extra dry है तो आपको इसके बाद moisturizer भी skin पर लगाना होगा तो दोस्तों ये था आज का वीडियो इस मैसूर sandal gold soap के बारे में वीडियो को आप like कीजेगा family और friends के साथ share भी कीजेगा मिलता हूँ next वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार